सुप्रभात बच्चों, आज हम कक्षा पाँच की हिंदी व्याकरण की पुस्तक का पाठ ग्यारह काल शुरू करने जा रहे हैं। काल काल का अर्थ, काल का अर्थ होता है क्रिया के होने का समय, यानी काम के होने का समय, काम किस समय हो रहा है। जैसे बढ़ई मेज बनाता है, मैंने अभी खाना खाया, रेलगाड़ी एक घंटा लेट आएगी। पहले वाक्य में बनाने की क्रिया हो रही है, यानी चल रहा समय। दूसरे वाक्य में खाने की क्रिया हो चुकी है, अभी खाना खाया खाया गया है, बीता हुआ समय। तीसरे वाक्य में आने की क्रिया होने वाली है, आने वाला समय। क्रिया के जिस रूप से कार्य के होने के समय का ज्ञान हो उसे काल कहते हैं। काल के बदलने पर क्रिया के रूप में भी परिवर्तन आ जाता है। काल के भेद। काल के तीन भेद होते हैं। ये है भूतकाल। भूत का अर्थ है बीता हुआ, अर्थात क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि कार्य बीते हुए समय में पूरा हो चुका है वह भूतकाल कहलाता है। जैसे मैं कल नानी के घर गया था, मैंने लाल किला देखा था। ऊपर दिए गए वाक्यों में बीते हुए समय में कार्य के होने का पता चलता है, अतः ये भूतकाल की क्रियाएं हैं। सेकंड है वर्तमान काल। वर्तमान काल का अर्थ है चल रहा समय। जिस समय में कोई काम हो रहा है या होता है उस समय वह वर्तमान काल में होती है। जैसे तुम यहाँ क्यों बैठे हो, आइए आपका स्वागत है। ऊपर दिए गए वाक्यों से चल रहे समय में कार्यों के होने का पता चलता है। ये वर्तमान काल की क्रियाएं हैं। भविष्यत काल। भविष्य का अर्थ है आने वाला समय। क्रिया के जिस रूप से यह पता लगे कि क्रिया आने वाले समय में होगी, क्रिया यानी काम आने वाले समय में होगा, उसे भविष्य काल कहते हैं। जैसे आज से मैं सच बोलूँगा, हम सर्कस देखने जाएंगे, कल मामा जी आएंगे। ये हैं भविष्यत काल। ऊपर दिए गए वाक्यों से आने वाले समय में कार्य के पूरे होने का पता चलता है, अतः ये भविष्यत काल की क्रियाएं हैं। आगे है पूर्वकालिक क्रिया। मुख्य क्रिया से पहले आने वाली क्रिया पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। जैसे जो काम पहले हो गया हो, जैसे मैं भी अभी सोकर उठा, यहाँ सोकर पूर्वकालिक क्रिया है, यानी सोना जो है पहले हुआ।